loops को इसलिए यूज़ किया जाता है जिससे हमें बार बार प्रिंटफ फंक्शन ना लिखना पड़े और कोई भी सेम एक्शन, जैसे कोई भी अगर एक्शन सेम कर रहे हैं, बार बार उसको कर रहे हैं, तो वो एक्शन के लिए कोड जो लिखना होता है वही कोड बार बार ना लिखना पड़े। इसके लिए हमारे पास तीन तरह के loops हैं। सबसे पहला है while loop, ये लूप में सिर्फ कंडीशन चेक करके लूप करते हैं। और दूसरा है फॉर लूप, ये लूप में इनिशियलाइजेशन, कंडीशन चेक और इंक्रीमेंट तीनों कर सकते हैं। और do while loop होता है, ये लूप while loop के जैसा होता है पर पहली बारी में ये कोई कंडीशन चेक नहीं करता है लूपिंग करने के लिए। ये while loop का एग्जाम्पल है। यहाँ पर सबसे पहले एक वेरिएबल बना लिया है जिसमें वन वैल्यू असाइन कर दी है और यहाँ पर वाइल ये सबसे पहले कंडीशन चेक करेगा क्या आई सौ से छोटा या फिर बराबर है, तो हाँ आई जो है अभी अभी देखो यहाँ पर आई की वैल्यू वन है ना, तो आई अभी क्या है सौ से छोटा है। आई की वैल्यू क्या है अभी वन है, तो वन है ना, तो वन को यहाँ पर प्रिंट करेगा, परसेंटेज डी से वन को प्रिंट कर देगा। फिर यहाँ पर क्या होगा, आई की वैल्यू एक बढ़ा देगा और उसके बाद में फिर से यहाँ पर जाएगा, फिर कंडीशन चेक करेगा। ये कंडीशन तब तक चेक करता रहेगा जब तक ये कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती। आई की वैल्यू पहले वन थी, इसने इंक्रीमेंट कर दी दो, तो यहाँ पर दो हो जाएगी। अब दो क्या सौ से छोटा है? हाँ सौ से छोटा है, तो फिर से ये रन होगा। अब यहाँ पर दो प्रिंट होगा, फिर दो प्रिंट होने के बाद में फिर ये जब आई प्लस प्लस पे आएगा तो ये दो की वैल्यू को तीन कर देगा। तो ऐसे ही करते करते जब 99 हो जाएगा, यानी 99 तक सारी वैल्यूज़ प्रिंट कर चुका होगा, तो उसके बाद में जब यहाँ पर आएगा तो तब देखेगा क्या 99 100 से छोटा या फिर उसके बराबर है। हाँ 99 भी छोटा है, तब भी ये प्रिंट करेगा, 99 को भी प्रिंट करेगा, फिर 99 की वैल्यू 100 कर देगा। अब 100 को भी देखेगा क्या 100 छोटा या उसके बराबर है, तो हाँ बराबर है 100 के 100, तो तब भी ये कंडीशन ट्रू है, तो फिर से ये 100 को भी प्रिंट करेगा। फिर ये जाकर के एक बार देखेगा, जब ये इंक्रीमेंट कर देगा 100 को 101 कर देगा, तब ये देखेगा क्या 101 इससे छोटा है या फिर बराबर है 100 के, तो अब ये वैल्यू फॉल्स हो जाएगी। 101 100 के छोटा नहीं होता, यानी 101 100 के छोटा नहीं होता है, तब ये while loop रुक जाएगा, यानी 100 तक वैल्यूज़ को प्रिंट करेगा और उसके बाद में यहाँ से ये प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा। Use a while loop to print numbers from one to hundred. ये one to hundred number loop के द्वारा प्रिंट कर देगा, यानी बार बार कंडीशन चेक कर करके वो प्रिंट करता जाएगा सौ तक, जब तक वो कंडीशन फॉल्स नहीं उसको मिल जाती है। तो चलो इसको अब देख लेते हैं vs code में। तो ये रहा हमारा while loop का कोड। सबसे पहले मैंने वन को असाइन किया, फिर उसके बाद में आई की वैल्यू को चेक किया, जब आई की वैल्यू वन थी, क्या हंड्रेड से छोटी या उसके बराबर है, तो इस ये क्या करेगा, आई की वैल्यू को प्रिंट कर देगा वन। और इसके बाद में फिर आई की वैल्यू को वन इंक्रीमेंट करेगा, जिससे आई की वैल्यू दो हो जाएगी। फिर दो को चेक करेगा क्या दो सौ से छोटा है, ऐसे ही करके ये प्रिंट करता रहेगा और ये चेक करता रहेगा सौ तक। और जब एक सौ एक हो जाएगा यहाँ पर, तब ये चेक करेगा क्या अब भी छोटा है, तो जब छोटा नहीं रहेगा तब ये फॉल्स हो जाएगा, तो इसके अंदर नहीं जाएगा। और जब इसके अंदर नहीं जाएगा तो ये बाहर निकल के फिर रिटर्न ज़ीरो यानी प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा। तो इसको अभी रन करते हैं। मैंने इसको रन किया तो इसने वन से one two three four five और ये देखो पूरा हंड्रेड तक नंबर ये इसने प्रिंट कर दिए। तो यही होता है while loop. इसके अंदर जैसे कुछ और प्रिंट करना चाहें तो और भी प्रिंट कर सकते हैं। जैसे हाई को सौ बार प्रिंट करना चाहते हैं तो हाई को भी ऐसे सौ बार प्रिंट कर सकते हैं। और इसके बाद में ये रन कर देंगे। तो जैसे ये रन करेंगे तो देखो हाई भी प्रिंट कर रहा है और साथ में नंबर्स को भी प्रिंट कर रहा है। हाई के बाद में एक स्पेस कर देंगे जिससे ये थोड़ा स्पेस इसमें प्रिंट करे, तो ये स्पेस भी प्रिंट करेगा। तो यहाँ पर देखो हाई 99, हाई 100, हाई, ये देखो ऐसे प्रिंट करने लगा। तो ऐसे ही आप लूप से कुछ भी प्रिंट करवा सकते हैं कितने भी बार, आपको बार बार एक जैसा कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है।